So hey what's up guys, Harshan back with the video So guys, before starting, मैं सारे व्यूवर्स को Happy Republic Day विश करना चाहता हूँ जो इंडिया में रहते हैं, इंडिया में नहीं रहते हैं Wishing you a very happy Republic Day And guys, let me know in the comments down below कि आपने 26 January वाली parade देखी या नहीं देखी So guys, let's just now quickly get started So in this video, I'm gonna show you an in-depth review of the iPhone XS And guys, I'm gonna tell you that Should you buy an iPhone XS in 2020 or not So guys, जैसे कि आप में से काफे लोगों पता होगा जो लोग में को follow करते हैं मैं पिछले कुछ दिन उसे ऐसी वीडियो बना रहा हूँ That should you buy an Apple Watch Series 3 in 2020 or not iPhone 7 in 2020 or not And guys, ये उसी वीडियो के continuation में एक और वीडियो है जिसमें मैं आपको बता हूँगा कि आपको iPhone XS 2020 में लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए By the way guys, अगर आपने उन दोनों में से कोई वीडियो नहीं दिखी है Link's light up in the description and in the i-card as well So guys, let's just quickly get started So guys, जो phone है, हो launch वोदर 2018 में And guys, 2018 में launch वोदर इसका मतला है iPhone around almost 1.5 साथ पुराना होने को आ रहा है And it's not a piece of tech 2020 में लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए So, I review के साथ सब को बताता भी रहूँगा कि जो में कुछ चीजे पसंद लग रही है नहीं लग रही है या फिर आने वाले कुछ साल बाद या आउटेटिड हो जाएंगी नहीं हो जाएंगी So guys, सबसे पहले हम बात करते हैं डिजाइन के बारे में फोन के Guys, the design of the phone is pretty insane So guys, हम बैक में देखने को मिल जाता है पूरी glass bag जो की काफी अच्छी रखती है देखने में And guys, जो यह नया color था Apple का जो iPhone XS का साथ निकाला था उन्होंने यह color भी काफी दा अच्छा है Guys, phone की पीछे glass bag देखने के वज़े से हमें इसमें देखने को मिल जाती है wireless charging जो की यह काफी अच्छा feature है But usually, मैंने देखा है आजका लोग अभी यूज नहीं करते है wireless charging Due to its very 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 large limitations And guys, बीच में मैं देखने में जाता है इसमें Apple logo Apple logo की placement guys थोड़ी ऊपर कर रखी नीचे नहीं कर रखी है जिससे हमें iPhone X मतलब पता लग जाता है के हाथ में लगेगा तो लोगों को लगेगा I mean, लोगों को क्या आपको भी लगेगा कि आप एक iPhone X यूज कर रहे iPhone X वाली फील आईगी जो कि मैं को चीज अच्छी नहीं लगी Design के बारे में Guys, अगर मैं फ्रंट की बात करूँ तो फ्रंट में आपको देखने मिल जाती है 5.8 inch की सूपर Retina OLED डिस्प्लेइगा Super Retina OLED डिस्प्लेइग इस अमेजिंग वन हैक फीचर गाई वन अफ दिस्प्लेइग जो मार्केट में अवेलेबल आपको आज भी डिस्प्लेइब काफी ज्यादा अच्छी गाइज वो डिस्प्लेइब ओलेट डिस्प्लेइए जो मारे पर्फेक्ट ब्लैक समय देखने को मिल जाते हैं मोबाइल में आइवाइस थर्टिन के साथ डाक मोड आया है गाइस उसमें अगर आप इसमें आउन कर देंगे तो अगर आप आउट्डोर जाते हैं इसको भाहर यूज करते हैं तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली यूज करने में क्योंकि ओलेट डिस्प्लेइब यह एंग इस मैं अपल ने घरिये तो डिस्प्लेइब काफी दर अच्छी है बहुत ही शाफ कलर देखने को म मिल जाते हैं अच्छी बात डिस्प्लेइब को नहीं लगी अगें वो डिजाइन से रिलेटेड ही है कि इसमें यूज हुआ है वह है नौच का इस नौच आने वाले कुछ साल बात अगर मानलों अभी आपल आइफोन ट्वेंटी में तो इसको दो तीन या चार साल तक तो चलाएंगे ही चलाएंगे चलो दू-तीन चार तो नहीं तीन या चार साल तक चलाएंगे या फिर वह भी नहीं चलाओगे लेट पिन अगर आप कुछ ऐसे वाले यूजर हैं तो तो कई होगा कि कुछ साल बात आपल अपना नौच रिमूव करने वाला है मुबाइल फोन से सब्सक्राइब होगा कि उस टाइम तक आने कर अगर आप आप एक्सेस यूज़ करेंगे तो डिस्प्ले है वो थोड़ी आउट्टेट से लगने लग जाए क्योंकि इसमें नौच देखने को मिलेगा एक और दिस्प्ले के बारे में कि तो डिस्प्ले है उसका रिफ्रेश दिस्प्ले आ रही है अगर आपने मेरा वन प्रस सेंप्रों का रिव्यू नहीं देखा है तो लिग्स दाइब इस्प्ले हट से ज्यादा स्मूध है मतलब 90 की डिस्प्ले यूज करने में काफी अलग फील आती है आपके हाथ में काफी स्मूध लगता है और आपल का आइफोन जाती है जो आने वाले आइफोन जाती है जो आने वाले आइफोन 11 उनकी पॉजिशनिंग बिल्कुल भी ऐसी नहीं है तो पता लग जाएगा कि हाँ पुराना पीस ओफ टेक यह लेटेस्ट वाला डिजाइन नहीं है और कबर अकलर हमें देखने को बिल जाता है यारा वह बिल्कुल हमारे आइफोन 10 जैसी है जोकी बहुत फटेक्स वाला पीचर जो है इसकी बहुत फोटोस वीडियो जो भी बोलो आप बहुत जाधा अच्छी आते हैं इसमें आप 4K भी शूट कर सकते हैं 60fps पे 4K 60fps इस वेरी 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 गुड अगर आप इसको अपने 80 इंच के टीवी पर भी देखेंगे तो एसन बिल्कुल नहीं लगेगा कि जो वीडियो आइफोन स्टाटिंग से अच्छा रहा है तो एक्सेस का कैमरा आइफोन एक्सेस का वह तो गई बहुत ही ज्यादा अच्छा है अगर परफॉर्मेंस और शॉट्वेर की बात करूं तो एसमें यूज़ हुआ है आपल की एट्व बायोनिक चिप आइट्वेल बायोनिक चि अगर फॉन की बात करें बेसिली फोन की परफॉर्मेंस यह एकर मैं बोलू तो एलेवन प्रोगेंट थोड़े बश्यूब्मेंट तो ऑब्रेस्टी होगी ही होगी मंदगाई कुछ जादा कुछ फरक नहीं है हमारी 11 प्रो मैक्स में और हमारे आइफोन एकसेस में थाइस इसमें आपल की राम मैंजमेंट काफी जादा अच्छी रही है अपर उपर से आपल की राम मैंजमेंट तो यह फोन तो बहुत ही जादा फास्ट है इसमें पर्फॉमेंस के यह साफब को कोई भी प्रब्लम नहीं आएगी आने वाले बेश्यक मेरे साबसे दो तीन साल तक बिल्कुल आप लोगों को सब्सक्राइब नहीं अब को अपने आप आप ऐसा साल बात या फिर चार पात साल बात दी अप्रेट आपको पूरान हो जाएगा तो ऐसा कुछ नहीं है आइस फोन का हाडवेर तब दी बिल्कुल लेटेस अप्रेट आपको मिलती रहेंगी और आपकी फीचर्स होंगे जो आने वाले आइफों में आपको आइफोन आपको आपको बात करूं तो अगर आप 70,000 रुपीज की आपको बैटरी बहुत ही जादा धमाकेदार बैटरी मिले बट गई ऐसा कुछ नहीं है इसमें अगर आप एक एवरे यूजर नहीं है तो है या फिर फोटोस भी खीचने है तो तो बैटरी आपके लिए बहुत अच्छी बैटरी ग्रेट है अगर आप थोड़े से एवरेस से उपर वाले यूजर ने अगर फोड़े वाले इसमें खेलते हैं तो आपको बैटरी इतनी जाद अच्छी नहीं को मिलेगी आपको सेवन्टी थाउजन रुपीज के हिसाब से अच्छी नहीं हो पाती है वैसे बैटरी काफी अच्छी एक इस डेखने को मिल जाता है जिसके विए यह तो सब आइफोन में देखने को मिलता है मैं तो इसको हम शायद से अब एक कंप्लें नहीं बोल सकते हैं और तो एपल इस अगरा आप को गाना वाना चलाएंगे तो आवाज नीचे वरे स्पीकर से भी आएगी जहां पर एयरपीस लगा होता है यह पीस सी भी आवाज आईगी तो भापर इस पीकर भी लगे होते हैं जो कि आइस फिकर फोन इस इंसेन एंड और बीसिकली अगर सारे पार्स मेंने म प्रफॉर्मेंस मिल रही है और इसके रेट भी काफी ज़्यादा करमें अगर आप सेकेंड लेंगे तो तो और भी आपको कम लेट देखने को मिल जाएगा अगरा फोन को अभी लेते हैं तो आने वारे चार-बात साल तक आपको अपडेट मिलती है रहेंगी और मेरे जाएंकर हम कुछ कर भी नहीं सकते हैं क्योंकि पहले नौन चोच उचुका है और डिजाइन आपको चींज करने क्योंकि उनको अपना प्रॉफिट्स कमाना है तो प्रॉब्लम जो लगी है को डिजाइन के वारे मीं लगी है बाकि कर सॉफ्वेर हाडवेर के हिसाब से कोई पीस